Exercise 3.4 का पहला सवाल, जीरो दशमलव जीरो एक का वर्गमूल निम्नलिखित में कौन है? देखिए चार ऑप्शन दिया हुआ है जिसमें एक ऑप्शन सही है। तो पहले आप इसका वर्गमूल निकालिए कितना होता है। देखिए दिया हुआ है जीरो दशमलव जीरो एक, इसका वर्गमूल निकालना है। तो देखिए भाग विधि से निकालते हैं। पहले हम अंकों का जोड़ा लगाएंगे। तो देखिए अंकों का जोड़ा लगा लिए, दशमलव किधर एक जीरो है तो एक जीरो हम अपने मन से बैठा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसका भी जोड़ा लग गया। जीरो है तो यहाँ पे हम जीरो से गुना कर देंगे, ठीक है। जीरो में जीरो से गुना करेंगे तो जीरो होगा, जीरो में जीरो घटाएंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा। फिर देखिए जीरो यहाँ पे लिख के जीरो में जीरो जोड़ेंगे तो जीरो होगा, ठीक है। दशमलव है तो यहाँ पे आप दशमलव बैठा दीजिए। उसके बाद जीरो एक है तो यहाँ पर उतर जाएगा जीरो एक। अब देखिए यहाँ पर अगर हम एक से लिखेंगे तो ये जीरो एक है, इसको एक से गुना कर दीजिए तो जीरो एक को एक से गुना करेंगे तो देखिए एक में एक से गुना करेंगे एक, एक में जीरो से गुना करेंगे तो जीरो, यानी कि जीरो एक आया, इसके बराबर है। अब देखिए इसको एक से गुना किए हैं तो यहाँ पे एक लिख करके इसको जोड़ देंगे तो एक और एक दो, जीरो है तो जीरो। जीरो एक में जीरो एक घटाएंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा। तो इसका हम वर्गमूल निकाले तो देखिए वर्गमूल कितना आया, जीरो दशमलव एक आया है। अब देखिए कि किस ऑप्शन में जीरो दशमलव एक है। तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन इसमें है जीरो दशमलव एक, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, ये उत्तर हो जाएगा, ठीक है। यानी कि पहला सवाल का पहला ऑप्शन सही है, ये उत्तर हो गया। सवाल नंबर दो देखिए, इसमें दिया हुआ है जीरो दशमलव जीरो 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 चार का वर्गमूल निम्नलिखित में कौन है। चार ऑप्शन दिया हुआ है जिसमें एक ऑप्शन सही है। तो पहले आप इसका वर्गमूल निकालिए, ठीक है। सवाल नंबर दो, इसमें दिया हुआ है जीरो दशमलव जीरो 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 चार, तो इसका वर्गमूल पहले हम निकालेंगे। यहाँ देखिए वर्गमूल ज्ञात करने के लिए पहले हम अंकों का जोड़ा लगाते हैं। तो देखिए इसका जोड़ा लगाए, इसका भी जोड़ा लगा दिए। दशमलव के इधर एक जीरो है तो एक जीरो हम अपने मान से लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इसका भी जोड़ा लग गया। तो देखिए जीरो जीरो है तो यहाँ जीरो से गुना कर देंगे, जीरो में जीरो से गुना करिएगा तो जीरो होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे जीरो लिखेंगे और इसको जोड़ देंगे तो जीरो में जीरो जोड़ेंगे तो जीरो होगा। अब जीरो में जीरो घटाएंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा, ठीक है। अब इसके बाद में देखिए दशमलव है तो यहाँ पे दशमलव बैठा देंगे, ठीक है।
उसके बगल में देखिए जीरो जीरो है तो यहाँ पर उतरेगा जीरो जीरो, तो लगेगा नहीं, यहाँ भी जीरो यहाँ भी जीरो, तो हम क्या करेंगे, जीरो चार को उतारेंगे। लेकिन इसको उतारने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे जीरो बैठाएंगे और यहाँ भी जीरो बैठाएंगे, तब इसको उतारेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जीरो चार है, तो अगर हम यहाँ पे दो से गुना कर दे, दो यहाँ पे तो दो यहाँ भी, ठीक है। तो देखिए जीरो दो में दो से गुना करिए तो दो दूनी के चार, और देखिए दो में जीरो से गुना किए तो जीरो, आगे आप जीरो लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, जितना भी जीरो मान उतना लिख सकते हैं। तो गुना किए, देखिए एक और जीरो लिख सकते हैं, तो यहाँ पे लिख देंगे जीरो दस जीरो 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 चार, ठीक है। अब देखिए दो से गुना किए हैं तो यहाँ पे दो लिख करके जोड़ देंगे तो दो और दो चार, जीरो है जीरो है। देखिए जितना ऊपर है उतना ही नीचे है, तो घटाएंगे तो शेषफल तो कुछ नहीं बचेगा, यानी कि इस संख्या का वर्गमूल हम निकाले तो वर्गमूल देखिए जीरो दशमलव जीरो चार आया है, ठीक है, यानी कि जीरो दशमलव जीरो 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 चार इसका वर्गमूल हम निकाले तो वर्गमूल आया है जीरो दशमलव जीरो दो, ये उत्तर है। अब देखिए कि कौन ऑप्शन में ये दिया हुआ है, तो देखिए सवाल नंबर दो है, दो का देखिए दूसरा ऑप्शन सही है, इसमें दिया हुआ है जीरो दशमलव जीरो दो, यानी कि दो का उत्तर होगा ऑप्शन दो, ये उत्तर है। सवाल नंबर तीन देखिए, इसमें कहता है रिक्त स्थानों को भरे। चार सवाल दिया हुआ है और सभी में देखिए ये संख्या है, इसका वर्गमूल निकालना है, ठीक है। और जो भी वर्गमूल इसका आएगा वहाँ यहाँ पे आप लिख दीजिएगा, ये उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो आइए सभी सवालों को हम सॉल्व करते हैं। देखिए सवाल को हम यहाँ पे लिख लिए हैं, ठीक है। तो तीन का पहला सवाल इसको सॉल्व करते हैं। सवाल नंबर तीन, तीन का पहला, इसमें दिया हुआ है जीरो दशमलव जीरो एक चार चार। देखिए ये संख्या दिया हुआ है, इसको वर्गमूल ज्ञात करना है। तो देखिए इसको हम सॉल्व करते हैं, भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, जो संख्या है इसमें अंक है, अंकों का हम जोड़ा लगाते हैं, ठीक है। देखिए दशमलव के बाद एक अंक है तो इधर अपने मन से एक जीरो लिखे तो इसका भी जोड़ा लग गया। पहले इसको सॉल्व कर लीजिए, जीरो में जीरो से गुना करेंगे तो जीरो होता है, जीरो में जीरो घटाएंगे तो शेष पर कुछ नहीं बचेगा, जीरो लिख करके इसको जोड़ देंगे। अब देखिए यहाँ पे दशमलव है तो यहाँ पर आप दशमलव लिखिए, ठीक है। फिर जीरो एक है, डबल अंक यहाँ उतरेगा।
यहाँ एक लगाएंगे, ठीक है। तो जीरो एक लिखे हैं तो यहाँ भी एक लिखेंगे, तो इसको एक से गुना करेंगे तो जीरो एक हो जाएगा। घटाइए तो जीरो एक में जीरो एक घटाएंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा। यहाँ पे एक लिख करके इसको जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा जीरो दो। अब देखिए चौवालीस है तो यहाँ पे उतर जाएगा चौवालीस, तो यहाँ पे दो से लगाएंगे तो बाईस हो गया, तो यहाँ भी दो लिखेंगे। बाईस को दो से गुना करेंगे तो बाईस दूनी का चौवालीस, यानी कि चौवालीस लिखेंगे यहाँ पे। चौवालीस में चौवालीस घटाएंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा। यहाँ पे दो से गुना किए हैं तो दो लिख करके जोड़ देंगे तो दो दो चार दो, तो इसका वर्गमूल हम निकाले तो देखिए जीरो दशमलव एक दो आया, यानी कि इसका वर्गमूल होगा जीरो दशमलव एक दो। ये आपका उत्तर हो गया। यहाँ पे लिख दीजिएगा कि इसलिए, यानी कि जो संख्या दिया हुआ है जीरो दशमलव जीरो एक चार चार, इसका वर्गमूल हम निकाले तो वर्गमूल आया है जीरो दशमलव एक दो। ये आपका उत्तर है। ये <clears throat> देखिए सवाल नंबर तीन का दूसरा, इसमें दिया हुआ है संख्या जीरो दशमलव जीरो एक छः नौ, ठीक है। इसका वर्गमूल ज्ञात करना है। तो देखिए इसको हम भाग विधि से बनाएंगे। पहले अंकों का जोड़ा लगा लेंगे, ठीक है। दशमलव के बाद एक जीरो है तो एक जीरो हम अपने मन से लिखेंगे, इसका भी जोड़ा लग गया। पहले इसको सॉल्व करिए तो जीरो में जीरो से गुना करेंगे तो जीरो होगा, ठीक है। जीरो में जीरो घटाएंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा। इसको जीरो से गुना किए हैं तो जीरो लिख करके इसको जोड़ देंगे तो जीरो में जीरो जोड़ेंगे तो जीरो होगा। देखिए दशमलव है तो यहाँ पर आप दशमलव बैठा दीजिए। फिर जीरो एक है तो यहाँ पर उतर गया जीरो एक, एक से लगाएंगे तो जीरो एक, एक लगाए हैं तो यहाँ भी एक से गुना करना होगा। तो जीरो दशमलव एक को देखिए यहाँ पे जीरो एक है, इसको एक से गुना करिए तो एक में एक से गुना किए एक, एक में जीरो से गुना किए जीरो, गुणनफल आया जीरो एक, घटा देंगे तो जीरो एक में जीरो एक घटाएंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा। एक से गुना किए हैं, एक लिख करके इसको जोड़ देंगे तो एक और एक दो, जीरो है तो जीरो। अब देखिए इसके बाद उनहत्तर है तो यहाँ पर उतर जाएगा उनहत्तर। देखिए दो है तो यहाँ पर लिखेंगे तीन तो हो गया तेईस, तो तीन लिखे हैं तो तीन से गुना करेंगे, ठीक है। तो तेईस को तीन से गुना करेंगे तो तीन तिया नौ और तीन दूनी का छः, उनहत्तर आया।
देखिए तीन से गुना किए हैं, तीन यहाँ पे लिख करके जोड़ देंगे तो तीनों तीन छः दो है तो दो। घटाइए, नौ में से नौ घटाएंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा, छः में से छः घटाएंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा। यानी कि इस संख्या का वर्गमूल हम निकाले तो जीरो दशमलव एक तीन आया है। तो यहाँ पे लिखिएगा कि देखिए तीन का दूसरा इसमें दिया हुआ था कि जीरो दशमलव जीरो एक छः नौ का वर्गमूल कितना होगा, तो इसका हम वर्गमूल निकाले हैं तो जीरो दशमलव एक तीन आया, ये उत्तर है। यहाँ देखिए तीन का दूसरा करा कि इसका वर्गमूल कितना होगा, खाली स्थान है तो खाली स्थान की जगह पर भर दीजिएगा जीरो दशमलव एक तीन, ये उत्तर हो गया। सवाल नंबर तीन का तीसरा, इसमें देखिए संख्या आपको दिया हुआ है जीरो दशमलव जीरो छः दो पाँच और इसका वर्गमूल कितना होगा, खाली स्थान की जगह पे भरना है। तो देखिए इस सवाल को हम हल करते हैं। जो संख्या दिया हुआ है उसको पहले लिख लेंगे जीरो दशमलव जीरो छः दो पाँच, ठीक है। भाग विधि से इसका हम वर्गमूल ज्ञात करेंगे। तो पहले अंकों का जोड़ा लगाइए, देखिए पाँच दो इसका जोड़ा लग गया, फिर छः जीरो है इसका जोड़ा लग गया, दशमलव के बाद एक अंक है तो हम अपने मन से एक अंक बैठा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, तो इसका भी जोड़ा लग गया। जीरो है तो यहाँ जीरो में लिख के यहाँ से जीरो से जीरो गुना करेंगे, ठीक है, जीरो में जीरो से गुना करेंगे जीरो हो जाएगा। इसमें इसको घटाएंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा। जीरो से गुना किए हैं, यहाँ पे जीरो लिख करके इसको जोड़ देंगे तो जीरो में जीरो जोड़िएगा तो जीरो होगा। देखिए दशमलव है यहाँ पे तो यहाँ दशमलव आप बैठा दीजिए, ठीक है। उसके बाद जीरो छः है तो यहाँ पर उतर जाएगा जीरो छः। यहाँ पे देखिए दो लिखेंगे तो यहाँ दो लिखे हैं तो यहाँ भी दो लिखेंगे, ठीक है। तो जीरो दो में दो से गुना करिएगा तो जीरो चार हो जाएगा। अगर यहाँ पे आप तीन लिखते हैं तो यहाँ गुणनफल जीरो जीरो नौ हो जाएगा, छः से ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो तीन नहीं लगेगा, दो लगेगा। घटा दीजिए, छः में से चार घटाएंगे तो दो बचेगा और जीरो में जीरो घटाएंगे तो कुछ नहीं बचेगा। इसको दो से गुना किए हैं तो दो लिख करके इसको जोड़ देंगे तो दो और दो चार। अब देखिए पच्चीस है तो यहाँ पर उतर जाएगा पच्चीस। अब यहाँ पे कौन सा अंक लगाए तो देखिए पाँच लगाएंगे तो हो गया पैंतालीस। तो पाँच लगाए हैं तो पाँच से गुना करेंगे, गुना करिए पैंतालीस है तो पैंतालीस को पाँच से गुना करेंगे, पच पचे पच्चीस, हाथ में रहा दो, पाँच चौके बीस और दो बाईस, दो सौ पच्चीस आया। यहाँ पे लिखेंगे दो सौ पच्चीस।
देखिए पाँच से गुना किए हैं, पाँच लिख करके जोड़ देंगे तो पाँच पाँच दस, हाथ में रहा एक, चार और एक पाँच, ठीक है। देखिए पाँच में पाँच इसको घटाया जाता है इसको, तो पाँच में पाँच घटाएंगे तो कुछ नहीं बचेगा, दो में दो घटाएंगे तो कुछ नहीं बचेगा, दो में दो घटाएंगे तो कुछ नहीं बचेगा। यानी कि इस संख्या का वर्गमूल हम निकाले तो जीरो दशमलव दो पाँच आया है, ठीक है। तो जो खाली स्थान है यहाँ पर आप लिख दीजिएगा जीरो दशमलव दो पाँच, ये उत्तर हो जाएगा। सवाल नंबर तीन का चार देखिए, इसमें संख्या दिया हुआ है और इस संख्या का वर्गमूल ज्ञात करना है। जो भी वर्गमूल इसका आएगा खाली स्थान की जगह पे आपको लिख देना है। तो देखिए संख्या है जीरो दशमलव जीरो तीन दो चार, तो इसको हम भाग विधि से वर्गमूल ज्ञात करेंगे। देखिए पहले हम अंकों का जोड़ा लगा लेंगे, ठीक है। दशमलव के बाद एक अंक है तो एक अंक हम अपने मन से लिख दिए, इसका भी जोड़ा लग गया। जीरो है तो यहाँ लिखेंगे जीरो जीरो, तो जीरो में जीरो से गुना करेंगे तो जीरो होगा, इसमें घटाएंगे तो शेष पर कुछ नहीं बचेगा। गुना जीरो से किए हैं तो जीरो लिख करके इसको जोड़ देंगे। दशमलव है तो यहाँ पे दशमलव बैठा देंगे। फिर देखिए जीरो तीन है तो यहाँ पर उतारेंगे जीरो तीन, तो यहाँ एक से लगाएंगे, ठीक है। अगर दो लगाइएगा तो इससे ज़्यादा हो जाएगा, जीरो चार आएगा, ठीक है। इससे ज़्यादा हो जाएगा तो दो नहीं लगेगा, तो एक लगाते हैं। तो एक यहाँ पे लिखे हैं तो यहाँ भी एक लिखेंगे। देखिए जीरो एक को यहाँ देखिए जीरो एक को एक से गुना करेंगे, एक में एक से गुना किए एक, एक में जीरो से गुना किए जीरो, ठीक है। तो जीरो एक आया, घटा देंगे तो तीन में से एक घटाएंगे दो, और जीरो में जीरो घटाएंगे तो कुछ नहीं बचेगा। एक से गुना किए हैं, एक लिख करके जोड़ देंगे, एक और एक दो, जीरो है तो जीरो। अब देखिए चौबीस है तो यहाँ पर उतर जाएगा चौबीस, ठीक है। अब कितना से लगाएंगे तो देखिए यहाँ पे आठ लिखेंगे तो अट्ठाईस हो गया, तो आठ लिखे हैं तो आठ से गुना करेंगे, ठीक है। तो अट्ठाईस को आठ से गुना करिए, अठी अठी चौंसठ, हाथ में रहा छः, आठ दूनी के सोलह और छः बाईस, दो सौ चौबीस आया। देखिए आठ से गुना किए हैं, आठ लिखेंगे और इसको जोड़ देंगे, ठीक है। तो आठ और आठ सोलह, हाथ में रहा एक, दो और एक तीन, ठीक है। इसमें देखिए घटाइए तो चार में चार घटाएंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा, दो में दो घटाएंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा, दो में दो घटाएंगे तो शेषफल कुछ नहीं बचेगा। इसका मतलब हुआ कि जीरो शेषफल है, ठीक है। देखिए इस संख्या का हम वर्गमूल निकाले तो जीरो दशमलव एक आठ आया, ठीक है। तो खाली स्थान की जगह पे आप लिखिएगा कि जीरो दशमलव एक आठ, ये आपका उत्तर हो जाएगा।